हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में लोग बात करने वाले आईपीएल के एक बड़े मैच के बारे में जो कि होने वाला है Mumbai Indians versus Royal Challengers, इन दो टीमों के बीच में। So it's like Rohit Sharma versus Virat Kohli, ठीक है। और ये मैच शाम को 7:30 बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई, ठीक है। बड़ा मैच है आईपीएल का, जैसे मुंबई सीएसके हो गया या MI RCB हुआ या फिर आरसीबी वर्सेस सीएसके हुआ, ये कुछ बड़े मैचेस होते हैं आईपीएल में, ठीक है। और इसको का एक अलग तरीके का हाइप बनता है क्योंकि बड़े सुपरस्टार्स खेलते हैं। वैसा ही कुछ होगा, हम लोग फैंटेसी पे फोकस करेंगे मेनली और देखेंगे किस प्लेयर्स को पिक करना है, किस प्लेयर को ड्रॉप करना है, कौन सा बड़ा प्लेयर इस मैच में फ्लॉप हो सकता है, कौन सा छोटा प्लेयर इस मैच में बहुत अच्छा कर सकता है, कौन से न्यू प्लेयर्स खेल सकते हैं from RCB side, from MI side, जो आपके लिए गेम चेंजर बनेंगे। तो वीडियो पे बने रहो। पिच रिपोर्ट की बात करेंगे, रिसेंट फॉर्म देखेंगे, प्लेयर मैचअप्स देखेंगे, ड्रीम टीम बनाएंगे, तो बहुत कुछ आपको वीडियो में मिल जाएगा। और आगे बढ़ने से पहले Telegram चैनल पे आ जाना, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म होता है क्योंकि बहुत सारे न्यू प्लेयर्स सडनली खेल जाते हैं, प्लेइंग 11 में आ जाते हैं, तो फिर उनके बारे में बताना पड़ता है। वहाँ पे आपको उनके अपडेट्स मिलते हैं जो आपके लिए गेम चेंजर बनते हैं। कल कुलदीप सेन गेम चेंजर बने थे। तो ऐसे पिक्स आपको Telegram चैनल पे, ऐसे अपडेट्स आपको Telegram चैनल पे, पिच रिपोर्ट आपको Telegram चैनल पे मिल जाती है। फाइनल टीम भी आपको Telegram चैनल पे ही मिलती है। तो आ जाओ, कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो सिंपल यार, बैटिंग विकेट होती है, थोड़ा सा अर्ली ऑन पेसर्स को हेल्प मिलता है तो वो संभालना होता है। वो अगर संभाल लिए तो फिर यहाँ पे 200 रन बहुत आसानी से बनते हैं और वो चेस भी होते हैं, ठीक है। लास्ट सीजन भी यही हुआ था। ये जो चारों मैचेस देख रहे हो, चारों मैचेस में 200-200 हर इनिंग में बने हैं, चेस भी हुए हैं। यहाँ पे 200 बने थे, यहाँ पे थोड़ा 200 के आसपास बना था, ये थोड़ा सा लो स्कोरिंग था। और इस साल दो मैचेस हो चुके हैं जिसमें से एक लो स्कोरिंग मैच था, नाइट वाला मैच था, जिसमें MI 125 ही बना पाई थी RR के सामने। ट्रेंट बोल्ट और नांद्रे बर्गर ने टॉप ऑर्डर को हिला के रख दिया था। तो 4-5 विकेट वापस जाने के बाद थोड़े से ऑब्वियसली मुश्किल हो जाती रन बना पाना। बट उसके बाद MI ने 234 की एक जबरदस्त इनिंग खेली थी, 234 रन बनाए थे और DC ने भी 207 205 बना दिया था। ये डे मैच था। तो वही है, पेसर्स और बैटर्स का मोस्टली यहाँ पे गेम होता है। हाँ, स्पिनर्स को हालांकि यहाँ पे विकेट्स मिल जाती है, जैसे चहल को भी 2 विकेट्स मिली थी, तो वो भी थोड़ा सा नोट करिएगा। दोस्तों बात करते हैं आरसीबी की, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इनके 12 प्लेयर्स रहे थे पिछले मैच में, ठीक है। बहुत बहुत अजीब टीम है टू बी ऑनेस्ट। मतलब 16 साल आप आईपीएल खेल चुके हो और आपसे किसी भी सीजन में एक बैलेंस टीम नहीं बन पा रही है, तो मुश्किल है, ठीक है। पिछले मैच में भी इन लोगों ने क्या किया था, इन लोगों ने सौरभ चौहान को खिलाया था अनुज रावत को ड्रॉप करके। बहुत सरप्राइजिंग था। देखो टैलेंट बहुत है सौरभ चौहान में, हमने पहले मैच के वीडियो में बात करी थी, इनसे स्टार्ट भी करना चाहिए था। बट महिपाल लोमरोर बहुत अच्छा कर रहे थे, 2 मैचेस में बैटिंग मिली, उन्होंने एक मैच जीता है, जो इकलौता ही इन्होंने मैच जीता है वो महिपाल लोमरोर ने जिताया था। बट इन्होंने महिपाल लोमरोर को पिक नहीं किया, सौरभ चौहान को पिक किया। तो थोड़ा सा सोच समझ में नहीं आती इन लोगों की कि ये लोग क्या कर रहे हैं। मयंक डागर हर मैच में फ्लॉप हुए जा रहे, हुए जा रहे, इनको खिलाए जा रहे, खिलाए जा रहे, पता नहीं क्या है। और बाकी बैटर्स तो चल ही नहीं रहे इनके, तो उनके ऊपर हम लोग बात करेंगे ही नहीं। और विराट कोहली अकेले चल रहे हैं तो वो क्या ही करेंगे बेचारे, मतलब रन बना रहे, सेंचुरी मार रहे, बट क्या ही कर लेंगे अकेले, ठीक है। तो वही है आरसीबी की पुरानी आदत, स्ट्रगल स्ट्रगल स्ट्रगल, वही चल रहा है अभी तो। बेंच पे आकाशदीप है, महिपाल लोमरर है, विजय कुमार वैश्य है, अनुज रावत है, करण शर्मा है, सुयाश प्रभुदेसाई है, ठीक है। और ओवरसीज में ये 4 ओवरसीज है, ठीक है। मुझे लगता है Will Jacks के इस मैच में चांस बनेंगे, बट कौन बाहर जाएगा, मुझे लगता है मोस्ट लाइकली कैमरन ग्रीन बाहर जाएंगे और Will Jacks को मौका मिल सकता है इस मैच में। उसके अलावा विजय कुमार वैश्य को इस मैच में मौका मिल सकता है खेलने का, महिपाल लोमरर को शायद से मौका मिल सकता है इस मैच में खेलने का। तो ये 2-3 चेंजेस मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ। Let's see कि क्या होता है। बाकी ये टीम तो अजीब है ही, तो अजीब खेल सकती है। मनोज भड़ांगे जैसे क्वालिटी प्लेयर को इन लोगों ने बेंच पे रखा हुआ है, तो फिर ठीक है यार, अभी क्या ही बोल रहे, ठीक है। बढ़ते हैं, बात करते हैं कि इस टीम ने अब तक परफॉर्मेंस किस तरीके से दिया हुआ है, वो that is very important, ठीक है। 5 मैचेस खेल चुके हैं, 5 में से 4 मैचेस हार चुके हैं। फैप की बात करें तो स्ट्रगल कर रहे हैं। फर्स्ट मैच में उन्होंने स्टार्ट फिर से अच्छा किया था, 35 बनाए थे। फिर तीनों मैचेस में इन्होंने स्ट्रगल किया। पिछले मैच में 43 44 बनाए थे, बट 33 बॉल्स लिए थे, मतलब 5.5 ओवर में सिर्फ आप 44 बना रहे हो तो मतलब फिर काम खराब चल रहा है। विराट ये तो हमेशा रन बनाते हैं, 77 यहाँ पे बनाए, 83 not out यहाँ पे बनाए, पिछले मैच में 113 रन बनाए, सेंचुरी मारी, not out वहां पे भी रहे, ठीक है, तो वो तो बात ही नहीं है वहां पे। कैमरन ग्रीन पहला मैच में 2 विकेट थी, 18 रन बनाए, फिर 3 रन बनाए, विकेटलेस रहे, 33 बनाए, विकेटलेस रहे, 9 रन बनाए, विकेटलेस रहे, पिछले मैच में 5 रन बनाए, विकेटलेस रहे। तो पहले मैच में विकेट मिली, उसके बाद इनको विकेट मिली नहीं है, रन इनसे बन नहीं रहे हैं। रजत पाटीदार ये भी ऊपर नीचे होते जा रहे हैं बैटिंग ऑर्डर में, पिछले मैच में तो बैटिंग ही नहीं मिली थी और जितनी भी बैटिंग मिली है कंप्लीटली अब तक फ्लॉप रहे। सेम फॉर मैक्सवेल, एक भी मैच इनका अच्छा नहीं गया, एक मैच में इनको इन्होंने 28 बनाए थे 19 बॉल में, उसके बाद 0 रन, 3 रन, उसके बाद यहाँ पे 0 रन और पिछले मैच में 1 रन, तो कंप्लीट स्ट्रगल है, ठीक है। बॉलिंग में हालांकि इन्होंने 4 विकेट निकाली थी, पिछले मैच में इनको बॉलिंग मिली ही नहीं और बाद में फैफ डुप्लेसिस ने ये कहा कि सारे के सारे राइट हैंड बैटर्स थे तो मैंने बॉलिंग मैक्सवेल को दी नहीं। मैक्सवेल ने हालांकि ये जो 2 विकेट्स निकाली थी दोनों राइट हैंड बैटर्स की निकाली थी, तो ठीक है। सौरव चौहान को मौका मिला, 9 रन बनाए थे 6 बॉल में। उसके बाद दिनेश कार्तिक भैया को पिछले मैच में बैटिंग मिली ही नहीं क्योंकि उन्होंने एज अ फिनिशर भेजा था सौरव चौहान को, कैमरन ग्रीन को, दिनेश कार्तिक को नहीं। अजीब है यार, मतलब अजीब खेलते, क्योंकि ये तगड़े फॉर्म में यार बंदा, 38 not out, 28 not out, 20 not out, but आप उनको भेज ही नहीं रहे हो जब आपको उनको जरूरत है। मोहम्मद सिराज स्ट्रगल कर रहे हैं, 1 विकेट, 1 विकेट, 2 विकेट, तो 5 मैच में 4 विकेट है, रन भी बहुत पड़ा है। मयंक डागर विकेट तो इनको एक ही मिला है अब तक 5 मैच में, हर मैच में सिर्फ 2-2 3-3 ओवर बॉलिंग करते, किसी भी मैच में पूरे 4 ओवर बॉलिंग करी नहीं है, रन बहुत पड़े हैं, खेलते जा रहे हैं, पता नहीं ऐसा क्या देखा है आरसीबी ने इनके ऊपर, तो ठीक है। यश दयाल, इन्होंने एटलीस्ट हर मैच में 1 विकेट निकाली है, 1 1 1 1 1, बॉलिंग अच्छी करी टू बी ऑनेस्ट, अच्छी लाइन लेंथ के साथ, न्यू बॉल के साथ भी अच्छी डाली है, थोड़ा सा मिडल ओवर्स में भी बॉलिंग अच्छी करी है यश दयाल ने।
और रीस टॉपली 2 मैचेस खेले, 2 मैच में इनको 3 विकेट है, स्पेशली पिछले मैच में अच्छी बॉलिंग करी थी। इस मैच में इनके इंपॉर्टेंस रहेंगे because with new ball थोड़ा सा परेशान करेंगे एक्चुअली यश दयाल भी और टॉपली भी। अगर स्पेशली इनको पहले बॉलिंग मिल जाती है तो ये ईशान किशन और रोहित शर्मा दोनों को परेशान करेंगे। रोहित शर्मा लेफ्ट आर्मर के सामने वैसे फंसते आपको पता होंगे। ट्रेंट बोल्ट ने भी मुंबई में उनको पहले बॉल पे आउट कर दिया था। हिमांशु शर्मा एक यंग लेग स्पिनर है, 2 ओवर इनको मिले थे, एज इंपैक्ट प्लेयर आए थे, 29 रन इनको पड़ गए थे और मुझे नहीं लगता कि मुंबई में इनको खिलाया जाएगा, तो ये बाहर मेरे हिसाब से मोस्टली हो जाएंगे। और इस मैच में तो मयंक डागर को भी बाहर ही जाना चाहिए, ठीक है। अब जिस तरीके से परफॉर्मेंस आ रहा है इन लोगों का, स्मॉल लीग के हिसाब से इंपॉर्टेंट कौन होगा? अगेन ओपनर्स इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि इन दोनों के स्टैट्स थोड़े से अच्छे मुंबई के सामने, स्पेशली बुमराह के सामने, तो इन दोनों को कंसिडर करके चल लो। कैमरन ग्रीन को भी कंसिडर करो because Cameron green ने पिछले साल यहाँ पे 7 मैचेस खेले थे क्योंकि मुंबई के लिए खेलते थे और परफॉर्मेंस भी अच्छे दिए थे, तो उस हिसाब से कैमरन ग्रीन को आप कंसिडर करके चलो। अभी खेलते नहीं खेलते वो अलग बात है। 3 वो हो गए। मैक्सवेल को स्टिल आप कंसिडर करके चलो स्मॉल लीग के हिसाब से because bowling भी करते हैं, मुंबई के पास लेफ्ट हैंड बैटर्स भी है और इनका 178 का स्ट्राइक रेट भी है इस वेन्यू पे, तो उस लॉजिक से, ठीक है। बाकी बुमराह के सामने कितना स्ट्रगल करते हैं मैं आपको बाद में तो बताने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद ये 4 हो गए। बॉलिंग में तो मुझे ये रिस टॉपली के अलावा मैं किसी को रिकमेंड करूंगा नहीं, तो 4 और रिस टॉपली 1 5, तो ये 5 प्लेयर्स मैं आपको रिकमेंड करूंगा स्मॉल लीग में from RCB side. Grand league के हिसाब से मुझे लगता है कि यश दयाल बहुत सॉलिड पिक रह सकते हैं या फिर मोहम्मद सिराज में से कोई एक, अगर पहले बॉलिंग आ जाती है आरसीबी की। बैटिंग में मुझे लगता है रजत पाटीदार एक अच्छे पिक रहेंगे इस मैच में because pace इनको पसंद है, बाउंस इनको पसंद है, तो रजत पाटीदार इस मैच में एक गेम चेंजर बनेंगे आपके लिए बैटिंग साइड में, तो आप उनको ट्राई कर सकते हो। बाकी मैक्सवेल मैक्सवेल है, चले चले चांद तक नहीं तो शाम तक। और विराट और फैप मुझे लगता है ये रन बना सकते हैं इस मैच में। बाकी फैप का फॉर्म थोड़ा सा खराब चल रहा है, ठीक है। और अगर आप देखोगे और कौन से प्लेयर्स है बेंच पे जो पिछले मैच में खेले नहीं थे, जैसे कि करण शर्मा एक ही मैच खेले हैं, विजय कुमार वैश्य एक ही मैच खेले, अच्छी बॉलिंग करी थी। जोसेफ ने स्टार्ट किया था बट कुछ खास नहीं किया था, अनुज रावत ने स्टार्ट किया था कुछ खास नहीं किया था। महिपाल लोमरोर 2 ही मैचेस में एज ए इंपैक्ट प्लेयर आए, दोनों में स्ट्राइक रेट इनका सबसे बेहतरीन रहा है, बट बाकी 3 मैच में खेलने का मौका उनको मिला नहीं है। तो आरसीबी डूइंग आरसीबी थिंग्स, ठीक है। दोस्तों बात करते हैं अब हम लोग मुंबई इंडियंस की, ठीक है। तो ये मुंबई इंडियंस के 12 प्लेयर्स रहे थे पिछले मैच में। कुछ चेंजेस इन्होंने डेफिनेटली करे थे, जैसे कि इन लोगों ने पिछले मैच में रोमारियो शेपर्ड और मोहम्मद नबी दोनों को खिलाया था, ठीक है। ये 2 चेंजेस हुए थे, सूर्य कुमार यादव रिटर्न आ गए, तो 3 चेंजेस एक्चुअली मुंबई इंडियंस ने पिछले मैच में करे थे, ठीक है। अब मुझे ऐसा लगता है कि इस मैच में नबी बाहर जाएंगे, ठीक है, नबी शायद इस मैच में नहीं खेलेंगे। और I feel कि एक शाम्स मुलानी करके जो स्पिनर है उनको इस मैच में मौका मिलेगा, because जैसे कि आरसीबी का स्ट्रगल है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने और सारे राइट हैंडर्स भरे पड़े हुए हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि शाम्स मुलानी को मौका इस मैच में मिल सकता है, वो भी मुंबई में, जो भी मुंबई से ही खेलते हैं डोमेस्टिक में भी, तो वो चेंज एक्सपेक्टेड है। उसके अलावा I don't think कि कोई और चेंज होगा, ठीक है, वैसा मुझे लग रहा है इंपैक्ट प्लेयर के लिस्ट में, क्योंकि अगर शाम्स मोहम्मद भी बाहर जाएंगे तो एक ओवरसीज प्लेयर ऐड हो सकता है, तो लेट से कि वो कौन सा ओवरसीज प्लेयर रहेगा देखते हैं, ठीक है।
बेंच पे इनके पास है ओवरसीज में यम्फा का ऑलरेडी खेल चुके हैं, ब्रेविस I don't think खेलेंगे। तुषारा इनके पास है तो शायद से अगर तुषारा फिट है तुषारा खेल सकते हैं, ल्यूक वुड फिट है तो ल्यूक वुड खेल सकते हैं, ठीक है। और शाम्स मुलानी जैसे मैंने बोला लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स स्पिनर, थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं और ऑलरेडी वो I think starting के 1-2 मैचेस खेल चुके हैं मुंबई के लिए इस साल, ठीक है। परफॉर्मेंस देख लेते हैं तो रोहित का फॉर्म अच्छा देखने को मिला, एग्रेसिव खेले हैं, 43 पहले मैच में, फिर 26 0 पे आउट हुए थे इसी वेन्यू पे ट्रेंट बोल्ट के सामने, 49 बनाए थे इसी वेन्यू पे पिछले मैच में दिल्ली के सामने, ठीक है। ईशान किशन पहले 0 पे आउट हुए, फिर 34 की पारी खेली, 16 की पारी इसी वेन्यू पे खेली थी, 42 पिछले मैच में इसी वेन्यू पे बनाए थे। सूर्या फर्स्ट मैच था सीजन का, 0 पे आउट हुए थे बड़े शॉट के चक्कर में, बट इस मैच में माहौल काम हो सकता है सूर्या की ओर से, माहौल काम, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ठीक है, बिल्कुल भूलना मत। तिलक वर्मा अच्छे फॉर्म में दिखे हैं, 25, 64, 32 बनाए, पिछले मैच में 6 पे आउट हुए थे। हार्दिक पांड्या पिछले मैच में नंबर 4 पे आए थे, 39 बनाए थे 33 बॉल में, ठीक है। तो Hardik doing Hardik things, 24 यहाँ पे बनाए थे, 34 यहाँ पे बनाए थे, पिछले दो मैचेस में बॉलिंग करी नहीं है, तो ये थोड़ा सा नोट करना, पिछले दो मैचेस में बॉलिंग करी नहीं, इस मैच में कर सकते हैं because इनको थोड़ा सा पसंद है विराट के सामने बॉलिंग करना। टिम डेविड अच्छे लगे हैं, 42 की एक अच्छी पारी आई थी, पिछले मैच 45 not out बनाए थे, तो इन्होंने 4 में से 2 मैचेस में बैटिंग अच्छी करी है। रोमारियो शेपर्ड <laughs> क्या क्या काम किया था इन्होंने, देखो यहाँ पे एक इंपैक्ट प्लेयर आए थे तो 6 बॉल में 15 बनाए थे, पिछले मैच में प्लेइंग 11 में थे, 10 बॉल में 39 not out बनाए थे, एक विकेट निकाला था, जबरदस्त बैटिंग करी थी। गेराल्ड कोइटजे की बात करें तो पहले मैच में 2 विकेट थे, फिर अगले 2 मैचेस में विकेट लेस रहे थे। पिछले मैच में किसी ने नहीं लिया था, किसी ने भी नहीं लिया था, हम लोगों ने लिया था, ठीक है। 4 विकेट निकाल के पूरा गेम चेंज किया था, हमें वन साइड जिताया था इन्होंने, ठीक है, तो ये नोट करना। बुमराह की बात करें तो बुमराह डूइंग बुमराह थिंग्स, 4 मैच में ये 5 विकेट्स निकाल चुके हैं, अलग लेवल पे बॉलिंग कर रहे हैं, हालांकि थोड़े से आरसीबी के सामने स्टैट्स खराब है बट फिर भी ठीक है, ठीक है। पीयूष चावला को अब तक कुछ खास देखने को मिला नहीं है, 4 मैच में इनको 2 ही विकेट्स मिली है, पिछले मैच में रन बहुत पड़े थे। आकाश मधवाल को 2 मैच में 3 विकेट से, नबी पिछले मैच में खेलते 2 ओवर में 17 रन बनाए थे, ठीक है। इस मैच में मोस्ट लाइकली नहीं खेलेंगे because सामने सारे के सारे राइट हैंड बैटर्स भरे पड़े हुए, ठीक है। अब देखते हैं स्मॉल लीग के हिसाब से इंपॉर्टेंट कौन कौन है, तो मुझे लगता है रोहित, ईशान, सूर्या, ठीक है, ये 3 इंपॉर्टेंट है। बट अगर ये 3 रन बनाएंगे तो प्रमोशन हार्दिक को मिल सकता है, प्रमोशन टिम डेविड को मिल सकता है, रोमारियो को मिल सकता है, तो तिलक वर्मा को वो थोड़ा सा कंसर्न हो सकता है, तो ये थोड़ा नोट करना। 3 वो हो गए, हार्दिक पांड्या will be 4। तो ये बैटिंग में मैं 5 आपको रिकमेंड करूंगा, आप स्मॉल लीग में लेके ही चलो, उसके अलावा आप तिलक को ले सकते हो, ठीक है। पहले बैटिंग है तो मोस्टली आप तिलक को ले सकते हो। Romario Shepherd you can consider, I don't know कितनी बैटिंग मिलेगी फिर से, because पिछले मैच में 10 ही बॉल खेलने का मौका मिला था, 40 के आसपास रन बना दिए थे, बट पूरे 4 ओवर बॉलिंग करी थी, इस मैच में भी कर सकते हैं, तो उस हिसाब से शेपर्ड को भी आप कंसिडर कर सकते हो स्मॉल लीग में, और मोस्टली पब्लिक लाएगी पिछले मैच के बाद, ठीक है। बट ये 4 यहाँ से मैंने रिकमेंड कर दिए, एक में बुमराह रिकमेंड करूंगा 5th, एक में कोइटजे रिकमेंड करूंगा 6th, और 7th option रहेंगे रोमारियो शेपर्ड। तो ये कुछ पिक्स आप ट्राई कर सकते हो इस मैच के लिए।
और इस टीम के लिए गेम चेंजर रहेंगे एक तो पीयूष चावला, because सामने सारे राइट हैंड बैटर्स है, इनका अब तक मैच अच्छा गया नहीं है, तो ये आपके लिए बहुत सॉलिड डिफरेंशियल पिक है। और अनदर पिक होंगे आकाश मधवाल, because इनका फॉर्म भी अच्छा देखने को मिल गया, ठीक है। तो हाँ, ये कुछ डिफरेंशियल पिक्स आप ट्राई कर सकते हो। रही बात बैटिंग में कि कौन चल सकता है कौन नहीं चल सकता है, तो रोहित का मुझे थोड़ा गड़बड़ लग रहा है। अगर पहले मुंबई की बैटिंग होगी तो रोहित थोड़ा स्ट्रगल कर सकते हैं यश दयाल के सामने और रिस टॉपली के सामने, ये थोड़ा नोट करना। उसके अलावा मुझे लगता है सूर्या का एक बहुत अच्छा सॉलिड मैच ये जाना चाहिए। और अगर ओपनर्स जल्दी आउट हुए तो तिलक वर्मा और सूर्या की एक अच्छी पार्टनरशिप आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा नोट करके चलना, ठीक है। बाकी बेंच पे और कौन इनके पास जो अब तक खेले हैं, ठीक है, जैसे कि शाम्स मुलानी के स्टैट्स देख लो। नमनदीर पहले 3 मैचेस खेले थे, डबल ब्रेविस 2 मैचेस खेले थे, शाम्स मुलानी 2 मैचेस खेले थे, विकेटलेस रहे थे, यहाँ पे खेल सकते। ल्यूक वुड ने एक ही मैच खेला, एक वेना यम्पाका ने 2 मैचेस खेले थे, 2 में एक ही विकेट निकाला था, बट शाम्स मुलानी का नोट करना। अच्छे फॉर्म से आ रहे बंदे, यहाँ पे मत जाओ, फॉर्म अच्छा रहा था उनका तो वो खेल सकते हैं, ठीक है। दोस्तों बात कर लेते हैं प्लेयर मैचअप्स की, ठीक है। तो अगर आप देखोगे विराट कोहली वर्सेस जसप्रीत बुमराह, ठीक है, बहुत बढ़िया बैटल देखने को मिल जाएगा। हालांकि विराट कोहली ने यहाँ पे बैटल जीता हुआ है, 92 बॉल्स में बुमराह के सामने 140 रन बनाए 150 के स्ट्राइक रेट से और 4 ही बार आउट हुए, ठीक है। तो एवरेज भी अच्छा है, स्ट्राइक रेट भी अच्छा है। पीयूष चावला के सामने भी 3 बार आउट हुए बट अच्छे स्ट्राइक रेट से, 105 बॉल में 140 रन है। हार्दिक के सामने एक बार आउट हुए, 43 बॉल में 55 रन है। शेपर्ड के सामने 5 ही बॉल खेले हुए, ठीक है। फैफ डुप्लेसिस, चावला ने इनको 69 बॉल में सिर्फ 70 रन देके 2 बार आउट किया हुआ, इंटरेस्टिंग है। शेपर्ड इनको 20 बॉल में एक बार आउट कर चुके हैं। बुमराह के सामने कभी आउट नहीं हुए, 38 बॉल में 61 रन है, ठीक है। और बाकियों के सामने आउट हुए नहीं है। उसके बाद अगर देखोगे ग्लेन मैक्सवेल, तो बुमराह के सामने स्टैट्स देखो, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, बुमराह के सामने 65 बॉल 75 रन 7 बार आउट हो चुके हैं, 7 बार, आईपीएल में 4 बार, इंटरनेशनल में 3 बार, अलग लेवल पे। पीयूष चावला इनको 3 बार आउट कर चुके हैं, 45 बॉल में 76 रन देके। शेपर्ड ने इनको 20 बॉल्स में 35 रन देके 2 बार आउट किया हुआ है, ठीक है। बाकी हार्दिक पांड्या और मधवाल के सामने आउट नहीं हुए। कैमरन ग्रीन ने बुमराह के सामने 5 बॉल में 16 रन बनाए, हार्दिक के सामने 12 बॉल में 14 रन बनाए। दिनेश कार्तिक चावला के सामने 2 बार आउट हो चुके हैं 47 बॉल में। बुमराह के सामने 35 बॉल में 61 रन बनाए, कभी आउट नहीं हुए। और हार्दिक पांड्या के सामने 29 बॉल में 45 रन, कभी आउट नहीं हुए। अगर इनको बैटिंग नहीं मिली ना इस मैच में तो फिर तो अनफॉर्चुनेट, मतलब बिल्कुल ही बकवास काम हो जाएगा कि अगर इनको जल्दी नहीं भेजा बैटिंग करने के लिए एज अ फिनिशर, ठीक है, क्योंकि इनके स्टैट्स बहुत अच्छे हैं दिनेश कार्तिक के, विराट और फैब के भी स्टैट्स अच्छे हैं, तो ये थोड़ा नोट करना। मैक्सवेल वर्सेस बुमराह का बैटल बहुत इंटरेस्टिंग देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं, बात करते हैं अब हम लोग मुंबई के बैटर्स के बारे में, ठीक है। तो रोहित शर्मा टॉपली इनको एक बार आउट कर चुके हैं, मैक्सवेल ने इनको 25 बॉल में एक बार आउट किया है, यश दयाल के सामने 27 बॉल में 65 रन है, मोहम्मद सिराज के सामने 52 बॉल में 68 रन है, इंटरेस्टिंग, ठीक है।
ईशान किशन सिराज के सामने 2 बार आउट हो चुके हैं, 40 बॉल में 50 रन बना के, तो थोड़ा सा ये इंटरेस्टिंग रहेगा। मैक्सवेल के सामने कभी आउट नहीं हुए, टॉपली के सामने कभी आउट नहीं हुए, ठीक है। उसके बाद अगर आप यहाँ पे देखोगे तो सूर्यकुमार यादव ग्रीन एक बार आउट कर चुके हैं, वैश्यक ने इनको 11 बॉल में एक बार आउट किया है, 24 दिया है। सिराज ने 26 बॉल में 57 रन देके एक बार आउट किया हुआ है, ठीक है। तिलक वर्मा किसी ने अब तक आउट किया नहीं, बैटर सैंपल साइज भी छोटा है। उसके बाद अगर आप यहाँ पे देखोगे टिम डेविड, तो टॉपली टिम डेविड को 2 बार आउट कर चुके हैं 12 बॉल में। मैक्सवेल ने एक बार आउट किया है, वैश्यक ने एक ही बॉल डाला है, टिम डेविड को एक बार आउट किया हुआ है, ठीक है। हार्दिक पांड्या टॉपलिन को एक बार आउट कर चुके हैं 3 बॉल में, सिराज के सामने अच्छे स्टैट्स है, मैक्सवेल के सामने 10 बॉल में 10 है, कैमरन ग्रीन के सामने 13 बॉल में 35 रन बनाए हार्दिक पांड्या ने, कभी आउट हुए नहीं है। तो <laughs> बुमराह और मैक्सवेल का बैटल याद रखना, और विराट और फैब के अच्छे स्टार्ट से ये भी याद रखना। रोहित को रिस टॉपली परेशान कर सकते हैं with new ball, Ishan Kishan को भी, तो ये याद रखना। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग बैटल्स आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे ग्रैंड लीग में, ठीक है। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग टीम, ठीक है। स्मॉल लीग टीम बनाएंगे, ग्रैंड लीग नहीं। ग्रैंड लीग टीम अलग होती है, मेगा लीग अलग होती है जिसमें आप लोग करोड़ों जीतते हो। स्मॉल लीग 3 मेंबर 4 मेंबर की लीग्स होती है जहाँ पे आप थोड़ा सा सेफ खेलते हो, छोटे छोटे अमाउंट जीतते हो, बट आपको कॉम्पिटिशन कम मिलता है, ठीक है। तो स्मॉल लीग के लिए अभी के लिए मैंने 8 प्लेयर्स तो फिक्स कर लिए हैं। मेरा मन था कि मैक्सवेल को मैं ड्रॉप कर दूं, बट यार बंदा अलग लेवल पे खेलता है जब मूड में होता है, तो मैं अभी के लिए सेफ ऑप्शन लेके चल रहा हूँ, बॉलिंग भी अच्छी खासी कर लेता है, ठीक है। तो अब हम लेते हैं और 3 प्लेयर्स कौन से ले सकते हैं। तो विकेट कीपर सेक्शन में ईशान के अलावा कोई अच्छा ऑप्शन है नहीं स्मॉल लीग के हिसाब से, तो ईशान को डायरेक्टली हम लोग पिक कर लिए। बैटिंग में 4 बैटर्स में ले चुका हूँ। अब यहाँ पे अगर देखोगे तो मेरा मन था कि मैं रोहित को इस मैच में ड्रॉप कर दूं, अगर पहले बैटिंग मुंबई की होती है तो, और रिस टॉपली, यश दयाल दोनों परेशान करेंगे रोहित को। बट यार सिर्फ 2 से 3 ओवर्स अगर रोहित ने निकाल लिए सही ढंग से, तो इनके पास कोई मिडिल ओवर्स में ऐसा बॉलर है नहीं जो रोहित शर्मा को परेशान करेगा, सच बताऊं तो। वही है, इसलिए मैंने रिस्क नहीं ले रहा हूँ, मैं अभी के लिए रोहित को पिक करके चल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि अगर टिक गया ना तो बहुत पिटेगा। उसके बाद तिलक वर्मा है, अगर रोहित और ईशान में से जो भी अगर कोई जल्दी चला जाएगा तो तिलक को ठीक ठाक बैटिंग मिल सकती है। बट अगर टॉप 3 ने अच्छी बैटिंग करी जैसे कि पिछले मैच में करी थी ओपनर्स ने, तो फिर तिलक वर्मा को कम बैटिंग मिल सकती है, ठीक है। और लेफ्ट राइट का भी कॉम्बिनेशन आएगा। हार्दिक जैसे पिछले मैच में नंबर 4 पे आ गए थे, हो सकता है हार्दिक फिर से नंबर 4 पे आ जाए, ठीक है। टिम डेविड ग्रैंड लीग में ट्राई करना अगर मुंबई की पहले बैटिंग है, बट मुझे लगता है Rajat Patidar from RCB side ये इस मैच में आपके लिए एक डिफरेंशियल, एक अच्छे गेम चेंजर बन सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद 2 लेफ्ट हैंडर, एक सौरभ चौहान है, एक महिपाल लोमरर है। Let's see Saurabh Chauhan अगर फिर से खेलते हैं तो इनको बैटिंग ऑर्डर कहाँ मिलती है, क्या इनको नंबर 4 पे प्रमोट किया जा सकता है, वो देखने लायक बनेगा। बट ग्रैंड लीग में थोड़ा बहुत ट्राई कर सकते हो, ज्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा। मैक्सवेल मैं ले चुका हूं, बट मैक्सवेल के अलावा आपके पास 3 ऑलराउंडर्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। एक हार्दिक है, एक कैमरन ग्रीन है, एक रोमारियो शेपर्ड है। I know Mohammad नबी भी है, बट मुझे ऐसा लगता है कि नबी इस मैच में ड्रॉप हो जाएंगे because सामने सारे राइट हैंड बैटर्स है, तो उनका बॉलिंग का उतना रोल होगा नहीं।
तो मुझे ऐसा लगता है शायद से ड्रॉप हो जाएंगे। तो ये 3 ऑलराउंडर्स में से 2 लेने की कोशिश हम लोग करेंगे, जिसमें मैं हार्दिक को तो लेके ही चल रहा हूँ। कैप्टन है और उसको आदत है सब कुछ खुद करने की, ठीक है, कुछ बोल नहीं सकते। I know पिछले 2 मैचेस में बॉलिंग नहीं करी है, बट पिछले मैच में नंबर 4 पे प्रमोट भी हो गए थे, ठीक है। और विराट है सामने, तो इनमें खुजली तो मचेगी बॉलिंग करने की, तो ये विथ न्यू बॉल मुझे लगता है कि आ जाएंगे पावर प्ले में, तो उससे अच्छा लेके चलो, ठीक है। उसके बाद Cameron Green, Romario Shepherd. Shepherd ने अच्छे पॉइंट दिए थे पिछले मैच में, बहुत अच्छे पॉइंट दिए थे, बट बैटिंग बहुत नीचे करते हैं। बॉलिंग 4 ओवर पूरे डालेंगे ऐसा मुझे लगता है, 3 ओवर तो कम से कम डालेंगे। कैमरन ग्रीन के बॉलिंग का कुछ बोल नहीं सकते, बैटिंग का भी कुछ बोल नहीं सकते, 1 डाउन भी आ सकते हैं, 2 डाउन 3 डाउन भी आ सकते हैं, बट मुझे लगता है इस मैच में 1 डाउन आने चाहिए इनको, अगर ये प्लेइंग 11 में है तो, ठीक है, क्योंकि Will Jacks के भी खेलने के इस मैच में चांसेस बन सकते हैं, तो ये थोड़ा सा नोट करके चलना। अभी अगर मुझे पूछोगे तो मैं कैमरन ग्रीन के साथ ही जा रहा हूँ, because थोड़े से बेहतर, थोड़े ज्यादा सेफ ऑप्शन लगते हैं रोमारियो शेपर्ड से। Romario is bit risky, but Romario death में बॉलिंग भी करते हैं, ठीक है, ये याद रखना। बुमराह, कोएट्जे में दोनों को ले चुका हूँ। इसके अलावा आपके पास ऑप्शंस में है, देखो फाइनल प्लेयर हमें लेना है, 10 प्लेयर हम ले चुके हैं, सिराज, रिस टॉपली, यश दयाल, आकाश मधवाल, ये 4 बॉलर्स में से कोई एक बॉलर उठाना है। टॉपली आरसीबी की ओर से, अगर आरसीबी की पहले बॉलिंग है तो फिर ये एक मस्ट पिक बन जाएंगे मेरे हिसाब से, फिर आप उनको लेके ही चलिएगा, तो मैं उनको ले लूंगा उस सिचुएशन में। पीयूष चावला इस मैच के आपके गेम चेंजर है, ठीक है। एक रजत पाटीदार मैंने बोला, एक मैं पीयूष चावला बोल रहा हूँ। I know मैंने बहुत बार बोल चुका हूँ, बट अब तक पीयूष चावला ने अच्छा नहीं किया है, बट मुझे लगता है इस मैच में अच्छा पीयूष चावला कर सकते हैं, ठीक है। अभी के लिए मैंने फाइनल प्लेयर रिस टॉपली को लिया है फ्रॉम बॉलिंग साइड, ठीक है, मतलब आरसीबी साइड, ठीक है। दोस्तों ये बनती है हमारी टीम, ठीक है। तो ऑब्वियसली फाइनल टीम नहीं है, because इस मैच में टॉस बहुत मैटर करेगा, दोनों टीमों की प्लेइंग 11 बहुत मैटर करेगी, एक्सपेक्टेड चेंजेस है, तो चेंजेस जो भी होंगे उसके अकॉर्डिंग हम हो सकता है कि हमारे फाइनल टीम में भी चेंजेस करें। अभी के लिए हमने ये टीम बनाई है, ठीक है, तो फाइनल टीम ये नहीं है। फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे टॉस के बाद मिलेगी, तो Telegram Channel पे आ जाओ, कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की हम लोग यहाँ पे बात कर ले तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए मैं सोच रहा था ऑब्वियसली विराट कोहली, सूर्या दादा, हार्दिक पांड्या और जसप्रीत बुमराह, ये 4 प्लेयर्स मैं सोच रहा हूँ स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए, ठीक है। अगर मुंबई की पहले बॉलिंग है तो बुमराह को वीसी कर दूंगा, अगर मुंबई की पहले बॉलिंग है तो। सेकेंड बॉलिंग है तो फिर थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, उस केस में फिर हम इन तीनों को कंसिडर करके चलेंगे, ठीक है। अभी के लिए अगर मुझे पूछोगे तो मैं कैप्टनसी दे रहा हूँ इस पॉइंट पे विराट कोहली को, ठीक है, और वाइस कैप्टनसी दे रहा हूं मैं यहाँ पे सूर्या दादा। तो ये हो गए मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन। मैं थोड़ा हार्दिक भी सोच रहा हूँ टू बी ऑनेस्ट, because पहले अगर बैटिंग है तो बैटिंग मिलेगी और फिर बॉलिंग भी करेगा, ठीक है। तो अभी के लिए तो मैं सिर्फ बैटर्स के साथ ही जा रहा हूँ, बाकी देखते हैं बुमराह और हार्दिक के बारे में कि वो हम लोग फाइनल डिसीजन लेंगे टॉस के टाइम पे।
ठीक है। और रही बात ग्रैंड लीग में, तो मुझे लगता है इस मैच में ग्रैंड लीग में आप क्या कर सकते हो, Virat Kohli plus Faf du Plessis को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। एक कॉम्बो इस तरीके बनाना कि उन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन कर देना, ठीक है। इस मैच में मैक्सवेल को कैप्टन करना किसी एक टीम में, ठीक है, ग्रैंड लीग में। फिर आप रिस टॉपली को ग्रैंड लीग में कैप्टन कर सकते हो अगर पहले बॉलिंग आ जाती है आरसीबी की तो, ठीक है। और रोहित को ड्रॉप करना उस केस में, अगर रोहित को, ईशान को ड्रॉप करना उस केस में, ठीक है। सूर्य कुमार यादव को इस मैच में ग्रैंड लीग में कैप्टन कर सकते हो, कैमरन ग्रीन को ग्रैंड लीग में कैप्टन कर सकते हो इस मैच में, बुमराह को तो वैसे भी कर ही सकते हो। तो ये कुछ पिक्स है जिनको आप लोग ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। और जो डिफरेंशियल प्लेयर्स बनाए थे जैसे रजत पाटीदार, पीयूष चावला, ऐसे प्लेयर्स को आप लोग रोटेट कर सकते हो अपने ग्रैंड लीग टीम्स में, तिलक वर्मा, ठीक है, तो इनको ट्राई करना है, रोमारियो शेफर्ड, इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, ठीक है। I hope guys आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो यार वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, Telegram चैनल पे आओ, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है, सारे फाइनल अपडेट्स इसी प्लेटफॉर्म पे मिलते हैं। कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। Thank you so much guys for watching.